हेलो नमस्ते, welcome to my channel Jyotika Ki Rasoi.
आज हम बनाएंगे amla murabba और ये बहुत ही टेस्टी recipe है। ये तो बना बनाए मार्केट में मिल जाता है, लेकिन हम आज घर पे बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे। बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। आंवला में बहुत सारे विटामिन पाया जाता है, खासकर आयरन और विटामिन सी, और ये बहुत ही हेल्दी होता है। इसके लिए मैंने लिया है ½ kg amla, और आंवला थोड़ा सा लाल वाला लाइए और इसको धो के साफ कर लीजिए। आंवला को हमने अभी भाप में पकाएंगे और कढ़ाई में हमने पानी रख दिया है उबलने के लिए और उसके ऊपर जाली रख दिया है। जाली स्टैंड रखने के बाद आंवलाओं को इस तरह से हम रख देंगे इसको भाप में पकने के लिए, और रखने के बाद इसको ढक के हम 7 से 8 मिनट के लिए इसको भाप में पका लेंगे। 7 से 8 मिनट के बाद हम इसका कवर हटा के देखेंगे, आंवला हमारा स्टीम हो गया है और कलर चेंज हो गया है। अभी हम गैस बंद कर देंगे और थोड़ा सा ठंडा होने की वेट करेंगे। आंवला हमारा ठंडा हो गया है, अभी थोड़ा सा गर्म है। अभी हम दूसरे प्लेट में निकाल लेंगे और निकाल के एक बर्तन में रख लेंगे और थोड़ा सा ड्राई होने देंगे। ये ड्राई हो चुका है और अच्छे से भाप में पका हुआ है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे 2 कप चीनी। हमने आधा किलो ये आंवला लिया था और ये 2 कप चीनी हम ऐड करेंगे। चीनी डालने के बाद हम इसको 6 से 7 घंटे के लिए कवर करके रख देंगे। 6 घंटे के बाद हम इसको कवर हटा के देखेंगे। देखिए आंवला से बहुत सारे जूस निकल गया है और चीनी भी पिघल गया है। अभी हम इसको, जो चीनी है, इसको चाशनी को पकाएंगे। आंवलाओं को चाशनी में पकाने के लिए स्टील का बर्तन यूज़ कीजिए। हम दूसरे बर्तन में, स्टील का बर्तन में हम ट्रांसफ़र कर देंगे और स्टील के बर्तन में हम इसको कुक करेंगे गाढ़ा होने तक। चाशनी में उबाल आ चुके हैं। अभी हम 3-4 इलायची को कूट के डाल देंगे। इसमें बहुत अच्छा खुशबू आएगा और मिला देंगे और ढक के हम 20 to 30 minute के लिए पकने देंगे। हमने 30 मिनट कुक किया है धीमी आंच पे। अभी हम चेक कर लेंगे, चाशनी हमारा गाढ़ा हो चुका है और ये जो आंवला भी अच्छे से कुक हो गया है, चाशनी गाढ़ा हो गया है। गैस बंद कर देंगे और इसको थोड़ा सा और गाढ़ा होने के लिए वेट करेंगे। हमने 6-7 घंटे के लिए रख दिया था और ये देखिए आंवला बिल्कुल नरम है और बिल्कुल रसीला है। चाशनी भी थोड़ी गाढ़ी हो गई है। अभी हम दूसरे बर्तन में इसको रख लेंगे। हमारे amla murabba बनके तैयार है। इस recipe को आप बनाइए और आप इसको बना के काफ़ी दिनों तक स्टोर करके यूज़ कर सकते हैं। गर्मियों में इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए इसको रोज़ एक सेवन कीजिए, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। अगर आपको आज की recipe पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्ते।